हेलो फ्रेंड्स, अभी LB version 1.3.0 से ME region 11 और 12 वर्जन जो हमारे 6 एंड 7 जनरेशन के laptop जो आते हैं उसके लिए और भी आसान हो गया है। तो LB में अभी नए वर्जन ME region के अपलोड हो चुके हैं। आप अभी आपका जो लाइसेंस वर्जन है तो आप अभी इस वेबसाइट के ऊपर जाके आपका यूज़र नेम लॉगिन आपको कर देना है और उसके बाद में आपको यहाँ पे अपडेट के फॉर्म के अंदर आना है और यहाँ से आपको डाउनलोड करना है encrypted ME 11 and 12 package for LB version. तो ये जो वर्जन है या ME region के, ये सिर्फ और सिर्फ LBE के सॉफ्टवेयर में ही वर्क करेंगे। ये इंक्रिप्टेड फाइलें हैं, तो आपको इसके अंदर से आपको दोनों लिंक में से आपको इन फाइलों को डाउनलोड कर लेना है। मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड कर लिया है। फिर आपको उसको कहाँ पे रखना है अभी मैं आपको उसका लोकेशन बताता हूँ। तो आप उसको आ जाइए LBE के फोल्डर में और यहाँ पे आपको मिलेगा ME_11_12 का एक फोल्डर। तो इसके अंदर आपको ये दोनों zip file जो है, जो एक पार्ट 1 जो है 704 MB का और पार्ट 2 है 455 MB का, इन दोनों को मुझे यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर देना है। दोनों को एक बार एक्सट्रैक्ट कर देंगे, आपको ये सभी फाइलें मिल जाएगी जो 11 और 12 ME region है उसके लिए। आपको इसके पीछे का एक्सटेंशन दिखेगा AES और ये इंक्रिप्टेड फाइलें हैं जो सिर्फ और सिर्फ LB के लिए ही काम में लगने वाली है। तो आपको एक बार इसको वहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर लेना है। अभी हम लोग पहले समझ लेते हैं कि ME region को हमें कब क्लीन करना है और किसके लिए क्लीन करना है। तो ME region हमें सिर्फ और सिर्फ इंटेल के लिए काम में लगेगा। तो यहाँ पे आपको इंटेल का आपका मदरबोर्ड है और जिसके अंदर आपका 6 एंड 7 जनरेशन के laptop है। अगर आप इनमें से किसी भी प्रॉब्लम आपके laptop के अंदर है तो आपको इंटेल का ME clean करना पड़ेगा, नया ME region उसके ऊपर अपलोड करना पड़ेगा। तो आप इसको एक बार रीड कर लीजिए और इनमें से कोई भी फॉल्ट है आपको ME region clean करना है बहुत आसान तरीके से। अभी मैं आपको बताता हूँ किस तरह से LB के द्वारा इसको हम लोग इसको करेंगे। तो LB का जो सॉफ्टवेयर है उसको ओपन कर लीजिए। इस सॉफ्टवेयर के अंदर आपको यहाँ पे ME and TXT का जो टैब है यहाँ पे आके ME 11 and 12 auto clear ME पे आ जाना है और यहाँ पे अभी हम लोग अपनी जो भी फाइल हमें ME clean करनी है उसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक मेरे पास में फाइल है, डेल का बायोस है और मदरबोर्ड का पार्ट नंबर है LA-C451P और ये 16 MB का एक बायोस है। तो इसको अभी हम लोग ओपन करते हैं और जैसे ही आप ओपन करोगे आपको यहाँ पे मेजर वर्जन, माइनर, हॉटफिक्स और बिल्ड नंबर यहाँ पे आपको दिखाई देगा। ये पूरा नंबर है और यहाँ पे आप एक ME analyser जो है उसके ऊपर क्लिक करने से आपको इस फाइल के अंदर कौन सा ME version है उसका पूरा डिटेल इस तरफ पे मिल जाएगा। तो इसको मैं यहाँ पे अभी बता देता हूँ।
तो यहाँ पे देखिए आपको ये जो है प्रोडक्ट फैमिली, आपको ये सब चीज़ों को ध्यान में रखना है कि आपको कौन सा ME select करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मेजर वर्जन यानी कि हमें सेम मेजर चाहिए, सेम माइनर वर्जन चाहिए, सेम हॉटफिक्स नंबर चाहिए और सेम बिल्ड नंबर चाहिए। तो यहाँ पे गेट ME करके यहाँ पे क्लिक करने से यहाँ पे इस तरह से दिख जाएगा। आप इन टिक को हटाओगे तो उस हिसाब से यहाँ पे लिस्टिंग जो है का सिलेक्शन वह इस तरह से आपको बताएगा। तो अगर आपको सेम हॉटफिक्स और सेम बिल्ड वर्जन, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं हम लोग हॉटफिक्स और बिल्ड नंबर चेंज कर सकते हैं, तो इस तरह से हमें इसमें ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आपको पहले तो ये सिलेक्ट करना है। अभी ये जो ME analyser है वो इस फाइल का अभी कंडीशन बता रही है कि ये कौन सी कैटेगरी में है, ये एक कॉरपोरेट laptop है। तो यहाँ पे देखिए आपको कौन सा सिलेक्ट करना है, तो किस तरह से हम जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आपने जब सेम हॉटफिक्स और सेम बिल्ड नंबर यहाँ पे सिलेक्ट किया है तो उतने ही ME के फाइलें हमें वो बताएगा। तो आपकी जो ये फाइल है वो है कॉरपोरेट LP, यानी कि ये वाली जो फाइल है आप यहाँ पे नाम देख सकोगे, तो ये है कॉरपोरेट LP। तो आपको COR यानी कि कॉरपोरेट LP, यहाँ पे आपको चिपसेट स्टेपिंग जो है वो है C0, तो C0 लेना है। ये है NPDM यानी कि नो PDM। No PDM यहाँ पे आपको कहाँ पे मिलेगा, तो ये रहा पावर डाउन, यहाँ पे ये रहा, यहाँ पे नो है, तो ये जो आपको नो है यानी कि NPDM लेना है। यहाँ पे है PRD RGN, तो यहाँ पे ये जो है रीजन यानी कि स्टॉक रीजन है और ये RGN है, लेकिन ये जो है एक्सट्रैक्टेड है। एक्सट्रैक्टेड यानी कि OEM company extracted version देती है, जैसे कि डेल, HP, Lenovo, अलग अलग कंपनी अपने हिसाब से उसके अंदर मॉडिफिकेशन करते हैं, जैसे कि उसके अंदर डेल के लोगो लगाना, कुछ फंक्शंस जो है ME region के वो डिसेबल करना, एनेबल करना, वो सब हमारे डेल और HP के laptop के अंदर वो एक्सट्रैक्टेड वर्जनों के अंदर होता है। लेकिन हमें एक्सट्रैक्टेड वर्जन सिलेक्ट नहीं करना है, हमें RGN PRD version यानी कि ये इंटेल का क्लीन स्टॉक है तो इसी को हमें लेना है। तो एक बार हमें ये लेके अभी हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे गेट ME ये आ गया है, अभी यहाँ पे क्लियर ME। तो आपको इस तरह से आपको ध्यान में रखना है कि आपको कौन सी फाइल सिलेक्ट करनी है, तो आपको उसके लिए इस ME analyser से जो कोई भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलती है उसी हिसाब से आपको ME का वर्जन सिलेक्ट करना है। आपने कोई गलत सिलेक्ट कर लिया, जैसे कि इस कॉर्पोरेट की जगह पे कंज्यूमर सिलेक्ट कर लिया, तो हो सकता है आपका laptop पावर ऑन ना हो या फिर आपका ME region का प्रॉब्लम रहे। तो आपको इस तरह से देख के फिर उसको करना है क्लियर ME।
तो अभी हमने ये सिलेक्ट कर लिया है, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे उसने एक फाइल जो है उसके अंदर इंजेक्ट कर ली है। और यहाँ से अभी हम लोग सेव के लिए एक ऑप्शन आ जाएगा। आपको यहाँ पे एक्सटेंशन आएगा AES, जिससे आपको ये पता रहेगा कि ये LBE में जनरेट हुई है, यानी कि इसका एक्सटेंशन AES है। आप यहाँ पे मैन्युअली BIN या फिर ROM extension कोई भी लगा सकते हो, एक्सटेंशन से हमारे बायोस प्रोग्रामर को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अभी फ़िलहाल मैं इसको AES extension ही रखता हूँ और अभी देख लेते हैं। तो ये है हमारी LBE से जनरेट हुई जो Clean me region है वो, और ये थी मेरी एक ओरिजिनल। तो सेम वे अभी तो हम लोगों ने देख लिया एक कॉर्पोरेट वर्जन के लिए हमने किया है सेम प्रोसेस। अभी हम देखने वाले हैं अपने कंज्यूमर laptop के लिए। तो कंज्यूमर laptop की ये भी एक 16 MB की 16 MB की बायोस की फाइल है और इसको मैं ओपन करता हूँ। इसको ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पे पूरा वर्जन बता देगा और इसका ME analyser open करते हैं, इसको बंद कर देते हैं पुराने को। यहाँ पे एक बार एंटर करने से क्या आपको इंफॉर्मेशन दे देगा। ये है एक कंज्यूमर LP, यहाँ पे आप देख सकोगे कंज्यूमर LP। अभी यहाँ पे गेट ME पे क्लिक करके आपको सिर्फ और सिर्फ वही वर्जन बताएगा जो वर्जन इसका है, यानी कि आपको यहाँ पे और कोई सिलेक्शन नहीं आएगा। यहाँ पे सेम मेजर सेम माइनर हमने सिलेक्ट किया है, यानी कि इसी वर्जन का सेम मेजर और सेम माइनर सेम हॉटफिक्स और सेम बिल्ट वर्जन वो हमें सिलेक्शन में दे देगा। तो यहाँ पे आप देखिए कंज्यूमर LP यानी कि CON, LP यानी कि हमारा ये LP, पीछे है C0 तो ये C0, NPDM तो हमारा यहाँ पे N है तो NPDM, और PRDRGN तो ये भी एक स्टॉक है, रीजन स्टॉक रीजन ही है, एक्सट्रैक्टेड नहीं है। तो यहाँ पे आपका एक्सट्रैक्टेड हो चाहे स्टॉक हो, आपको लेना है PRDRGN। और इसके बाद में करते हैं क्लियर ME। तो इस तरह से अभी इसने इस फाइल को भी इस तरह से बना दिया है LBE के लिए। तो ये देखिए यहाँ पे LBE है। अभी मैं आपको इसको बता देता हूँ एक HXD editor में कंपेयर करके कि ME region उसने किस तरह से क्लियर किया है। तो ये मैंने दोनों ओपन कर लिए HXD editor के अंदर। अभी शुरुआत के अंदर जो हमारे 16 बिट रहते हैं वो फाइल डिस्क्रिप्टर रहता है, उसके बाद में हमारा स्टार्ट होगा ME region. तो यहाँ पे हम लोग फाइल कंपेयर करते हैं ओल्ड वर्जन और न्यू वर्जन। तो यहाँ पे डिफरेंस बता रहा है कि इस एड्रेस पे डिफरेंस है। हमारा ME region यहीं से स्टार्ट होता है FPT से। हमारा जो 5th generation वाला जो था उसके अंदर आपको यहाँ पे क्रीड वर्ड मिलता था KRID, लेकिन अभी 6th and 7th generation में आपको आपका स्टार्टिंग रहेगा ये, यानी कि आपका ME region यहीं से स्टार्ट होता है।
तो आपका अभी 6 एंड 7 जनरेशन में आपको इस तरह से ध्यान में रखना है, क्रीड की जगह पे अभी आएगा $FTFPT। तो यहाँ पे एक डिफरेंस आपको यहाँ पे एक ये मिला। अभी हम वैसे ही दूसरा भी डिफरेंस अगर हम लोग देखते हैं नेक्स्ट डिफरेंस, तो F6 अभी मैं प्रेस कर रहा हूँ तो जितना जितना फाइलों के अंदर डिफरेंस होगा वो बताएगा, यानी कि ये ME clean हो गई है, इन दोनों का डेटा अभी अलग दिख रहा है और वो भी हमें ME के एरिया में ही अलग दिख रहा है। मैं जितनी जितनी बार F6 दबाऊंगा उतने उतने समय में मुझे वो उसका डिफरेंस बताएगा। तो इस तरह से अभी हम लोग ME region को क्लीन करना LBE के सॉफ्टवेयर से बहुत आसान हो गया है। आपको सभी वर्जन 11 और 12 के आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो LBE के लिए आपको इस तरह से काम करना है। और जो हमारे 5th generation के लिए था उसके लिए जो हमारा पुराना सॉफ्टवेयर है वो काम करता ही है। तो यहाँ पे भी वैसे ही रहेगा कि आप जो भी फाइल सिलेक्ट करोगे उस हिसाब से आपको ME region select करके उसको सेव कर देना है। तो ये था एक ट्यूटोरियल आपका ME region clean का, जो 6 एंड 7 जनरेशन के laptop के लिए LBE के वर्जन के अंदर किस तरह से आपको काम में लगेगा। LBE अभी नया वर्जन लॉन्च कर रहे हैं जिसके अंदर आपको डेल के अभी 16 MB के बायोस आपको डायरेक्ट एक्सट्रैक्ट करके दे देंगे HDR file में से। तो फिलहाल के लिए हम लोग इजाज़त चाहेंगे। अभी नेक्स्ट वर्जन जब भी वो आएगा जो जिसके अंदर हमें डेल की फाइलें डायरेक्ट मिलेगी HDR में से बिन फाइल में, तब आपके सामने एक नया वीडियो में लेके आऊँगा। और तब तक के लिए good bye and have a nice day.